नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel study wire में। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं environment pedagogy का लेक्चर नंबर आठ। इसके पहले हमने सात लेक्चर्स environment pedagogy के अपलोड कर दिए हैं और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट भी कंटिन्यू चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सारे के सारे वीडियो देखिए, आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होने वाले हैं ये वीडियो पेडागॉजी के भी, और जो प्रैक्टिस सेट आ रहे हैं कंटिन्यू वो भी आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो आप पूरे क्वेश्चन अटेंड करने की कोशिश कीजिएगा और सारे के सारे वीडियो देखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम बात करते हैं हमारे सेशन की। हमारे सेशन का जो पहला क्वेश्चन है उसकी बात हम यहाँ पर करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन में दिया हुआ है ब्रेल लिपि किसके लिए होती है, ठीक है। ब्रेल लिपि जो है वो किसके लिए होती है वो हमें बताना है यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए गूंगे बहरों के लिए, ऑप्शन नंबर बी दृष्टि बाधित के लिए, ऑप्शन नंबर सी तोतलों के लिए, ऑप्शन नंबर डी श्रव्य बाधित के लिए। मतलब यहाँ पर जो है वो कुछ यहाँ पर चार प्रकार के बच्चे दिए हुए हैं या चार प्रकार के व्यक्ति दिए हुए हैं, हमें बताना है कि ब्रेल लिपि किन के लिए होती है। तो ब्रेल लिपि जैसा कि आप लोगों को पता है कि दृष्टि बाधित के लिए होती है ब्रेल लिपि, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो छः छः नंबरों के आधार पर ये पाई जाती है, मतलब छः जो होते हैं बिंदु, बिंदु होते हैं, नंबर नहीं, बिंदु के आधार पर ये पाई जाती है और ये उभरे हुए बिंदु होते हैं। कैसे बिंदु होते हैं फ्रेंड्स? उभरे हुए बिंदु होते हैं ये, एक प्रकार से कहना चाहिए इस तरीके से ऐसा कुछ ये ऐसा उभरा हुआ रहता है जिसको वो छू करके क्या करते हैं, पढ़ते हैं। मतलब कि जो दृष्टिबाधित होते हैं वो क्या करते हैं, छू करके उसे पढ़ते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी दृष्टि बाधित के लिए, ठीक है। अब बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो, कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तक का एक पाठ उसी से ठंडा उसी से गर्म डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा लिखी गई एक कहानी है। उन्होंने बच्चों के लिए ऐसी कहानियाँ लिखी है अपनी मृत्यु के समय वे थे, ठीक है। मतलब ये डॉक्टर जाकिर हुसैन के बारे में एक जीके का क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा घुमा के दिया हुआ है, तो वो हमें यहाँ पर बताना है कि जो कक्षा पाँच में पर्यावरण अध्ययन की बुक में एक ठंडा एक मतलब उसी से ठंडा उसी से गर्म एक पार्ट दिया गया है, डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है वो उसके लेखक हैं और उन्होंने बच्चों के लिए कहानियाँ, बहुत सारी कहानियाँ लिखी है। तो उनकी मृत्यु के समय वे थे, वो हमें बताना है कि वे क्या थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए भारत के राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी भारत के उपराष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी भारत के मुख्य न्यायाधीश और ऑप्शन नंबर डी भारत के प्रधानमंत्री, ठीक है। तो आप अगर कक्षा पाँचवीं की environment की बुक देखेंगे तो उसी से ठंडा उसी से गर्म एक पाठ दिया हुआ है। मतलब एक उस पाठ में क्या दिया हुआ है, थोड़ा सा याद है मुझे भी, कि एक बच्चा होता है वो ये सोचता है कि अगर हमें जैसे अगर हमारे हाथ में कुछ गर्म गर्म लग गया है तो हम क्या करते हैं, हमारे मुंह से हमारे मुंह से एक फूंक मार देते हैं उसे ठंडा करने के लिए, ठीक है। और जैसे ही, जैसे आ, कहना चाहिए कि हम हमारी आँख पे अगर कुछ लग जाता है तो हम कपड़े पे ऐसे फुहारे मार के उसे गरम गरम करके महसूस करते हैं। तो मतलब एक ही चीज़ से ठंडा और एक ही चीज़ से हम गर्म महसूस कर रहे हैं। तो ये कहानी है। तो यहाँ पर हमें बताया गया है कि भाई वो डॉक्टर जाकिर हुसैन ने लिखी हुई है और ये उस समय क्या थे, तो ये उस समय थे भारत के राष्ट्रपति, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा भारत के राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए। ओके, बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन, ब्रेल लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु बने होते हैं, यह लिपि आधारित होती है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको कि जो ब्रेल लिपि होती है वो छह बिंदुओं पर आधारित होती है। कितने बिंदुओं पर आधारित होती है? छह बिंदुओं पर आधारित होती है। ब्रेल लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु होते हैं, यह जो होती है वो छह बिंदुओं पर आधारित होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, निम्न में से किसके द्वारा पर्यावरण शिक्षण के उद्देश्यों का अनुसरण नहीं होता है, ठीक है, अनुसरण नहीं होता है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा पर्यावरण शिक्षण के उद्देश्यों का अनुसरण नहीं होता है? ऑप्शन नंबर ए, विद्यार्थियों में पर्यावरण के प्रति साकल्यवाद दृष्टिकोण का विकास। ऑप्शन नंबर बी, आधारभूत प्रत्ययों और सिद्धांतों को रटकर याद करना। ऑप्शन नंबर सी, प्राकृतिक भिन्नता एवं उसके कारणों को बताना। ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। तो, तो यहाँ पर जो आंसर होगा, यहाँ पर आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। देखिए कभी भी अगर ऐसा कोई प्रश्न आता है रटकर याद करना, ठीक है, व्याख्या करना, बहुत अधिक विस्तृत में बच्चों को केंद्र में न रख कर पढ़ाना, ठीक है, तो ये जो सारी जो नेगेटिव चीज़ें होती है ये क्या होती है, मतलब नेगेटिव होती है। तो अगर नहीं पूछा गया है तो यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो आधारभूत संप्रत्य और सिद्धांतों को रटकर याद करवाना पर्यावरण शिक्षण के उद्देश्यों का अनुसरण नहीं करता है, ठीक है। मतलब रटंत पद्धति पे पूर्णतः प्रतिबंध लगाया गया है, व्यवहारिक पद्धति को अपनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो ये हो गया आंसर। अब बात करेंगे अब अगले प्रश्न की, प्रश्न नंबर पाँच, पर्यावरण शिक्षण महत्वपूर्ण है क्योंकि, पर्यावरण शिक्षण महत्वपूर्ण है क्योंकि ऑप्शन नंबर ए, यह नागरिक चेतना को बढ़ाती है। ऑप्शन नंबर बी, बच्चों में उनके परिवेश के विषय में समझ विकसित करती है। ऑप्शन नंबर सी, पर्यावरण एवं मानव क्रियाओं के अंत संबंध को दर्शाती है। और ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो पर्यावरण शिक्षण क्यों महत्वपूर्ण है वो हमको बताना है, क्योंकि यह नागरिक चेतना को बढ़ाती है, बच्चों में उनके परिवेश के प्रति, परिवेश के विषय में समझ भी विकसित करती है और पर्यावरण एवं मानव क्रियाओं के अंतर संबंध का अंतर संबंध दर्शाती है। तो जैसा कि यहाँ पर तीनों के तीनों कारण जो है वो हमें इफेक्टिव लग रहे हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, ठीक है। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा आंसर, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो बात करेंगे अब अगले प्रश्न की।
ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छः, कक्षा कक्ष में शिक्षार्थियों से प्रश्न पूछने से उनमें क्या होता है? कक्षा कक्ष में शिक्षार्थियों से प्रश्न पूछने से उनमें क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए, संवेदनशीलता का विकास होता है। ऑप्शन नंबर बी, चिंतन कौशल का विकास होता है। ऑप्शन नंबर सी, वर्गीकरण कौशल का विकास होता है। ऑप्शन नंबर डी, अवलोकन कौशल का विकास होता है। ठीक है, अगर कक्षा कक्ष में शिक्षार्थियों से हम प्रश्न पूछ रहे हैं तो उनके अंदर क्या होगा, किसका विकास होगा, तो वो हमें बताना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हो जाएगा यानी कि चिंतन कौशल का विकास हो रहा है, क्योंकि बच्चा क्या कर रहा है, अगर हम उससे प्रश्न पूछ रहे हैं तो बच्चा क्या कर रहा है, निरंतर सोच रहा है, मतलब कहीं ना कहीं उसमें चिंतन शक्ति का विकास हो रहा है। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। अब बात करेंगे अगले प्रश्न की। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात, शिक्षार्थियों में संज्ञानात्मक कौशल का विकास करने के लिए, शिक्षार्थियों में संज्ञानात्मक कौशल का विकास करने के लिए ऑप्शन नंबर ए, उनमें वास्तविक जीवन की चिंताओं के विषय में समझ उत्पन्न करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी, उन्हें शब्दावली या परिभाषाएँ रटवानी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी, उन्हें प्राकृतिक भिन्नताओं के विषय में बताना चाहिए, उनसे व्यवहारिक क्रियाएँ करवानी चाहिए। ठीक है, <coughs> तो हमें क्या करवाना चाहिए अगर हमें शिक्षार्थियों में संज्ञानात्मक कौशल का विकास करवाना है? ठीक है, संज्ञानात्मक कौशल मतलब कि तार्किक क्षमता, सोचने समझने की, संज्ञान की क्षमता का अगर हमें विकास करना है तो हमें क्या करवाना चाहिए बच्चों को। ठीक है, तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, देखिए उनमें वास्तविक जीवन की चिंताओं के विषय में समझ उत्पन्न करना चाहिए, हाँ ये भी बात सही है। उन्हें शब्दावली एवं परिभाषा रटवानी चाहिए, रटवाना वाला तो बिल्कुल नेगेटिव ही है, तो ये तो होगा ही नहीं। उन्हें प्राकृतिक भिन्नताओं के विषय में बताना चाहिए, परंतु हमें उन उसका क्या करना है, संज्ञानात्मक विकास करना है। तो हम उसे कुछ ऐसा दे बच्चों को, उन्हें कुछ ऐसा दे कि वो व्यवहारिक तौर पर उसे करे, खुद करें, खुद की लाइफ से रिलेटेड अगर वो चीज़ होगी तो वो बहुत अच्छे से समझ पाएगा और उसके संज्ञान में वो चीज़ हमेशा के लिए, मतलब कहना चाहिए कि हमेशा के लिए वो क्या हो जाएगी, प्रतिस्थापित हो जाएगी, बहुत अच्छे से वो क्या हो जाएगा, उससे परिचित हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। प्रश्न नंबर आठ, कक्षा पांचवी का पर्यावरण शिक्षक शिक्षार्थियों को किसी विषय पर सर्वेक्षण एवं लेखक लेखन के लिए प्रोत्साहित करता है, उसका क्या उद्देश्य? कक्षा पांचवी का कोई शिक्षक है और वो अपने शिक्षार्थियों को किसी विषय पर सर्वेक्षण यानी सर्वे करने के लिए कहता है और लेखन के लिए प्रोत्साहित करता है, तो उसका क्या उद्देश्य है वो हमको बताना है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, शिक्षार्थियों के सामान्य जानकारी का अवलोकन। ऑप्शन नंबर बी, शिक्षार्थियों में न्याय संगत एवं संवेदनशील बनाना। ऑप्शन नंबर सी, शिक्षार्थियों में अवलोकन, वर्गीकरण आदि कौशल का विकास करना। ऑप्शन नंबर डी, शिक्षार्थियों को खोजने एवं सीखने के लिए अवसर उपलब्ध कराना। ठीक है, तो यहाँ पर जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, क्योंकि देखिए कक्षा पाँचवीं का जो पर्यावरण शिक्षक जो है वो शिक्षार्थियों को किसी विषय पर अगर सर्वेक्षण करने के लिए कह रहा है और लेखन प्रतियोगिता के लिए कह रहा है ना, लेखन लिखने के लिए कह रहा है, तो उसका क्या उद्देश्य होगा? तो सामान्य जानकारी का अवलो-, आकलन भी नहीं होगा, शिक्षार्थियों में न्यायसंगत एवं संवेदनशील बनना भी नहीं होगा और शिक्षार्थियों में अवलोकन, वर्गीकरण आदि कौशलों का विकास। अब देखिए यहाँ पर ये जो है व्यवहारिकता से सबसे ज़्यादा अगर रिलेटेड कोई ऑप्शन है तो वो ये है कि शिक्षार्थियों को खोजने एवं सीखने के अवसर उपलब्ध कराना, मतलब अवसर उपलब्ध करा रहा है वो बच्चों को कि भाई वो सर्वेक्षण कर रहा, करने के लिए बोल रहा है, सर्वे करने के लिए बोल रहा है और लेखन के लिए बोल रहे हैं, तो बच्चों के अंदर खोजने एवं सीखने की क्षमता का विकास होगा, ठीक है। तो उनको वो अवसर प्रदान कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर बात हो गई हमारी प्रश्न नंबर आठ की एंड, ठीक है। अब अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ। तो प्रश्न नंबर नाइन जो है, पर्यावरण शिक्षण में विद्यार्थियों के अनुभव को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए क्योंकि पर्यावरण शिक्षण में विद्यार्थियों के अनुभव को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए क्योंकि ऑप्शन नंबर ए, इससे बच्चों में संप्रेषण कौशल का विकास होता है। ऑप्शन नंबर बी, इससे बच्चे रूठ जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी, इससे बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को बढ़ावा मिलता है। ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा, अगर हम अनुभव को नज़रअंदाज करेंगे, मतलब नज़रअंदाज अगर हम अनुभव को करेंगे तो बच्चा सीख नहीं पाएगा। जो वो कुछ कहना चाह रहा है, वो कुछ मन से अपना कुछ सीखना चाह रहा है तो वो कह नहीं पाएगा या सीख नहीं पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा पर्यावरण शिक्षण में विद्यार्थियों के अनुभव को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए भाई? क्या इससे बच्चों में संप्रेषण कौशल का विकास होता है इसलिए नहीं करना चाहिए? इससे बच्चे रूठ जाते इसलिए नहीं करना चाहिए? इससे बच्चों में सीखने की प्रक्रिया को बढ़ावा आता है। हाँ, क्योंकि अगर हम बच्चों के अनुभव को स्वीकृत करेंगे, अगर हम बच्चों के अनुभव को स्वीकार करेंगे, उनकी बातें सुनेंगे, तो उनमें सीखने की जो प्रक्रिया होती है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। मतलब वो ये सोचेगा कि मैम तो हमारी बात सुनती है, समझती है, सर हमारी बात सुनते हैं, समझते हैं। तो यहाँ पर जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, कौन सी कक्षा में पर्यावरण शिक्षण होती है? ठीक है, कौन सी कक्षा में पर्यावरण शिक्षण होती है? मतलब पर्यावरण शिक्षण यानी कि पर्यावरण, पर्यावरण कौन सी कक्षा में होती है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए छः से आठ में, ऑप्शन नंबर बी तीन से पाँच में, ऑप्शन नंबर सी एक से दो में और ऑप्शन नंबर डी एक से आठ में। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो जैसा पर्यावरण शिक्षा तो सभी कक्षा में होती है, ठीक है, पर्यावरण शिक्षा है तो सभी कक्षा में होती है, परंतु यहाँ पर इन्होंने ये कहा है कि भाई यहाँ पर ये कहा है इन्होंने कि यानी स्टार्ट कहाँ से होती है, वो स्टार्ट यानी यहाँ पर ये आना था प्रश्न में कि पर्यावरण शिक्षा का आरंभ कहाँ से होता है। ठीक है, तो सेपरेट जो होती है वो होती है तीन से पाँच में, मतलब कि पर्यावरण विषय अलग से होता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, सिक्स से एट्थ में जो होता है ना पर्यावरण, वो या तो विज्ञान में सम्मिलित रहता है कुछ, ठीक है, या तो कुछ सामाजिक विज्ञान में सम्मिलित रहता है, ओके, परंतु जो तीन से पाँच में जो होती है ना पर्यावरण शिक्षण अलग से होती है। ठीक है, एन सी ई आर टी की बुक में भी अगर आप देखोगे, एन सी ई आर टी में भी, तो आपको तीन से पाँच में सेपरेट बुक मिलेगी पर्यावरण की और छः से आठ में कंबाइन मिलेगी। ठीक है, तो अब अगले प्रश्न की बात करते हैं।
ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इलेवन, पर्यावरण के मुख्य घटक हैं। ठीक है, पर्यावरण के मुख्य घटक है ऑप्शन नंबर ए जैविक एवं अजैविक, ऑप्शन नंबर बी जैविक एवं अपघटनकर्ता, ऑप्शन नंबर सी मानव एवं अपघटनकर्ता, ऑप्शन नंबर डी अजैविक एवं मानव। ठीक है, तो यहाँ पर जो मुख्य घटक है वो हो जाएंगे फ्रेंड्स हमारे जैविक और अजैविक, जो लिविंग एंड नॉन लिविंग। ठीक है, जैविक और अजैविक, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर निम्न में से कौन सा कौशल जन्मजात नहीं है? मतलब कि जो निम्न में से कौन सा कौशल जन्मजात नहीं है, जो यहाँ पर चार कौशल दिए हुए और जन्मजात नहीं है वो पूछा गया हमें। ऑप्शन नंबर बी सॉरी ए बैठना, ऑप्शन नंबर बी रोना, ऑप्शन नंबर सी हंसना, ऑप्शन नंबर डी भाषा सीखना। तो जन्मजात नहीं है वाला पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वो हो जाएगा हमारा भाषा सीखना। मतलब कि जैसे बैठना, रोना, हंसना, ये सारे जन्मजात कौशल है और भाषा सीखना ये जन्मजात कौशल नहीं है। ठीक है, बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर थर्टीन, शिक्षार्थियों को वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने योग्य बनाने हेतु आवश्यक है। ठीक है, शिक्षार्थियों को वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने योग्य बनाने हेतु आवश्यक है। जो वास्तविक जीवन की समस्या यानी कि जो चिंता है उनको समझने के योग्य बनाना है। ठीक है, तो उनमें कल्पना परक बनाने हेतु पूर्वानुमान लगाने के कौशल का विकास करना चाहिए, उन्हें पर्यावरण के प्रति संवेदनशील बनाना चाहिए, उनमें वस्तुओं के बीच संबद्धता स्थापित करने के कौशल का विकास करना चाहिए, या उपरोक्त सभी। ठीक है, तो यहाँ जो आंसर होगा फ्रेंड्स हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पहले प्रश्न पर गौर कीजिएगा, जैसे शिक्षार्थियों को वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने योग्य बनाने हेतु क्या आवश्यक है कि हम अगर उनमें उनमें कल्पना परक बनाएंगे, उन्हें पूर्वानुमान लगाने की लगाने का कौशल विकसित करेंगे तो वो चिंताओं को समझ पाएंगे। ठीक है, यानी कि वास्तविक जीवन की बात करिए, उन्होंने पर्यावरण के प्रति या वस्तुओं के बीच संबंधता, ये सारी चीज़ों से उसमें कोई कनेक्टिविटी नहीं है। तो यहाँ पर जो है वो कल्पना परक या पूर्वानुमान लगाने के कौशल का विकास अगर होगा तो बच्चे बहुत अच्छे से चिंताओं को समझ पाएंगे। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर फोर्टीन, ईवीएस शिक्षण अधिगम में कक्षा में प्राप्त अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ने और इसे समृद्ध करने का तात्पर्य है। ठीक है, जैसे कि एनवायरमेंटल स्टडी यानी कि ईवीएस में ईवीएस शिक्षण यानी ईवीएस जब हम पढ़ा रहे तो उसमें जो अधिगम होता है उसमें कक्षा में प्राप्त अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ने और इसे समृद्ध करने का क्या तात्पर्य है। तो ऑप्शन नंबर ए पूर्व विद्यालय दृष्टिकोण, ऑप्शन नंबर बी वैश्विक पर्यावरणीय मुद्दों और चिंताओं को पाठ्य पुस्तकों से लिंक करना, ऑप्शन नंबर सी पाठ्य पुस्तकों से बाहर जाना, ऑप्शन नंबर डी पाठ्यचर्या से बाहर जाना। तो ये तो दो चीज़ें होंगी नहीं, ठीक है। मतलब वैश्विक पर्यावरण मुद्दों और चिंताओं को पाठ्यपुस्तक से लिंक करना और पूर्व विद्यालय दृष्टिकोण। तो यहाँ पर जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यानी कि <clears throat> देखिए ऑप्शन नंबर बी में क्या दिया हुआ है कि वैश्विक पर्यावरणीय मुद्दों और चिंताओं को पाठ्यपुस्तक से लिंक करना। जैसे कि अगर हमारे मतलब अगर हम एक सिंपल सा उदाहरण लेते हैं, जैसे हमारे मोहल्ले में एक बिल्डिंग है, ठीक है, बहुत पुरानी बिल्डिंग है वो वो अगर <clears throat> उसकी दीवार पर अगर येलो कलर मतलब पीले कलर की हो चुकी है वो बारिश के बाद में, ऐसे बारिश के कुछ निशान बन गए हैं, तो हम हम बच्चों को क्या करेंगे, उसके जनरल लाइफ से रिलेटेड करके उसे बताएँगे कि बेटा वो जो बिल्डिंग है उसका कलर पीला क्यों हुआ है, क्योंकि वहाँ पर क्या हो रही है, वर्षा के कारण हो रहा है। वर्षा में बहुत सारा अम्ल होने के कारण उसकी जो बिल्डिंग है वो उसका कलर कैसा हो गया है, पीला हो गया है। और इसी चीज़ को हम किससे जोड़ देंगे, अम्ल वर्षा से जोड़ देंगे हम, ठीक है। मतलब वैश्विक पर्यावरणीय मुद्दों और चिंताओं को पाठ्यपुस्तकों से लिंक भी कर देंगे, उसके रियल लाइफ से भी लिंक हो जाएगी वो, और उसको बहुत अच्छे से समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर फिफ्टीन, पर्यावरण शिक्षण में सम्मिलित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए पर्यावरण, ऑप्शन नंबर बी विज्ञान, ऑप्शन नंबर सी सामाजिक विज्ञान और उपरोक्त सभी, ठीक है। तो पर्यावरण शिक्षण में ना फ्रेंड्स सारे के सारे सब्जेक्ट आ जाते हैं। जैसे अगर हम देखें तो विज्ञान का भी कुछ पोर्शन आ जाता है, सामाजिक विज्ञान भी आ ही जाता है और पर्यावरण तो रहता ही रहता है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सिक्सटीन, ओके। प्रश्न नंबर सिक्सटीन की बात अगर हम करते हैं तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्न में से किसे पर्यावरण अध्ययन की थीम में शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। तो एन सी एफ जीरो पाँच की बात यहाँ पर उन्होंने की गई है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, ठीक है। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्न में से किसे पर्यावरण अध्ययन की थीम में शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आवास, ऑप्शन नंबर बी परिवहन और मित्र, ऑप्शन नंबर सी मृदा, ऑप्शन नंबर डी हम चीज़ें कैसे बनाते हैं। तो किसे नहीं किया गया, मतलब यहाँ पर तीन चीज़ें ऐसी होंगी जिसे शामिल किया गया है। तो प्लीज़ आप याद रखिएगा, क्योंकि छह थीम पर्यावरण पर्यावरण अध्ययन की निर्धारित की गई है किसने, N C F zero five ने, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा मृदा, ठीक है। मृदा नहीं है, इसे क्या एक थीम के रूप में शामिल नहीं किया, मतलब आवास को, परिवहन और मित्र को और हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, भोजन को भी इसमें शामिल किया गया है, ठीक है, परंतु मृदा नहीं है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये हो गया आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी।
और ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सेवनटीन, निम्न में से पर्यावरण शिक्षण की कौन सी प्रकृति नहीं है? ठीक है, निम्न में से पर्यावरण शिक्षण की कौन सी प्रकृति नहीं है? ऑप्शन नंबर ए, बच्चों को करके सीखने का मौका मिले। ऑप्शन नंबर बी, बच्चों को खोजबीन करने का पूरा मौका मिले। ऑप्शन नंबर सी, बच्चे कम गलतियाँ करें और बच्चे प्रश्न पूछे। तो कौन सी प्रकृति नहीं है पर्यावरण शिक्षण की? तो यहाँ पर जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। मतलब पर्यावरण शिक्षण की ऐसी कोई प्रकृति नहीं है कि बच्चे कम गलतियाँ करें, बच्चे बहुत सारी गलतियाँ कर सकते हैं परंतु सीखना ज़रूरी है। ठीक है, गलतियाँ करना या प्रयास ना करना ये ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है सीखना। ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो ये हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अठारह, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण शिक्षण में निम्न में से किस सूत्र का पालन नहीं करना चाहिए? ठीक है, मतलब प्राथमिक स्तर लेवल जो है वो हमारा प्राइमरी लेवल है और पर्यावरण शिक्षण में किस सूत्र का पालन नहीं करना चाहिए वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर सी मूर्त से अमूर्त, ऑप्शन नंबर बी सरल से जटिल, ऑप्शन नंबर सी अंश से पूर्ण, ऑप्शन नंबर डी अनुभव से तर्क। यहाँ पर जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी अंश से पूर्ण। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पर जो जैसे मूर्त से अमूर्त, मतलब कुछ मूर्त चीज़ें बता दी फिर उसके बारे में अमूर्त चीज़ें बताएंगे। सरल से कठिन ये तो करना ही चाहिए। अनुभव से तर्क मतलब बच्चे के अनुभव पूछे फिर उसमें उन्हें तर्क लगाने के लिए कहे, तो ये भी हम अप्लाई कर सकते हैं। परंतु अंश से पूर्ण यानी छोटी छोटी चीज़ें बताकर हमें अंश से पूर्ण वाली विधि का उपयोग यहाँ पर नहीं करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये अपर लेवल की चीज़ें होती है। ठीक है, तो बात करेंगे अब अगले प्रश्न की। ओके, ये हमारा सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर उन्नीस, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के ज्ञान के स्रोत है। ठीक है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के ज्ञान के स्रोत हैं। ऑप्शन नंबर एक कहानियाँ एवं कविताएं, ऑप्शन नंबर बी शिक्षक और पाठ्यपुस्तक, ऑप्शन नंबर सी परिवार एवं समुदाय, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो हमारा जो आंसर होगा फ्रेंड्स, ज्ञान के स्रोत है। प्राथमिक स्तर पर बच्चा किससे सीखता है? तो परिवार और समुदाय से सबसे ज़्यादा क्या करता है बच्चा, सीखता है। ठीक है, मतलब परिवार और समुदाय, समुदाय में उसके मित्र मंडली आ जाएंगी, उसका आस पड़ोस आ जाएगा, जिन भी जगह पर वो जाता है वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो प्राथमिक स्तर पर बच्चा वही सीखता है। ठीक है, यहाँ पर स्कूल भी शामिल हो जाएगा उसका। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब बात करेंगे लास्ट क्वेश्चन की हमारे सेशन की। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बीस, माधुरी पर्यावरण कक्षा में हमारे दोस्त जानवर। ठीक है, माधुरी पर्यावरण कक्षा में हमारे दोस्त जानवर प्रकरण पढ़ाने हेतु बच्चों को विभिन्न जानवरों की तस्वीरों वाले चार्ट दिखाती है और उन पर आधारित वृत्तचित्र भी दिखाती है। उसका उद्देश्य क्या है? ठीक है, जो माधुरी है, कोई टीचर है, वो हमारे दोस्त जानवर टॉपिक पढ़ाने के लिए चार्ट दिखा रही है जिसमें जानवरों के चित्र है और उन पर आधारित वृत्त चित्र भी दिखा रही हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि भाई उसका क्या उद्देश्य है। ऑप्शन नंबर ए, बच्चों में अवलोकन शक्ति का विकास करना। ऑप्शन नंबर बी, बच्चों में तर्क शक्ति का विकास करना। ऑप्शन नंबर सी, बहुबुद्धि वाले बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा करना। ऑप्शन नंबर डी, बच्चों के अभिभावकों को प्रभावित करना। ठीक है, तो यहाँ पर जो उसका मुख्य उद्देश्य होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, मतलब कि बहुबुद्धि वाले बच्चों की आवश्यकताओं को करना, यानी कि जैसे अब देखिए चित्र अगर बच्चे को बता रहे हैं, ठीक है, तो चित्र सामान्य बुद्धि वाले बच्चे भी देख लेंगे, ठीक है, वेरी सुपीरियर जो क्वालिटी रख रहे हैं वो भी देख लेंगे और औसत बुद्धि वाले भी देख लेंगे। मतलब बहुबुद्धि वाले बहुबुद्धि वाले बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा करना। अगर हम वृत्त चार्ट भी दिखा रहे हैं, तस्वीरें भी बता रहे हैं, उसके उसके मतलब उसके उसके संबंध में जानकारी भी दे रहे हैं, तो यहाँ पर बहुबुद्धि वाले बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा करना हो जाएगा ये, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का सेशन, ठीक है। और आप प्लीज़ मोटिवेट रहिए, मतलब पॉजिटिव रहिए, बहुत अच्छा पेपर आएगा, बहुत अच्छे से आप प्रिपरेशन कीजिए, नेगेटिविटी बिल्कुल अपने माइंड में मत लाइए, बहुत अच्छे से आप बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आओगे, ठीक है। और जैसे कि अभी किसी ने कमेंट में ये कहा था कि मैम मोटिवेट कीजिए, तो देखिए मतलब मोटिवेशन हमारा बाहरी उतना ज़्यादा काम नहीं करता है जितना हमारा आंतरिक मोटिवेशन काम करता है। आप बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, बस पॉजिटिव रहिए, अच्छा सोचिए और प्रिपरेशन कीजिए बहुत अच्छे से, बाकी सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय Hind and thank you so much. सारे के सारे वीडियो देखिए, ठीक है, ओके फ्रेंड्स।